नमस्कार। आइए सुनते हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, अतिथि। कांठालिया के जमींदार मतीलाल बाबू सपरिवार नौका से अपने घर जा रहे थे। रास्ते में दोपहर के समय नदी के किनारे की एक मंडी के पास नौका बांधकर भोजन बनाने का आयोजन कर ही रहे थे कि इसी बीच एक ब्राह्मण बालक ने आकर पूछा, बाबू तुम लोग कहाँ जा रहे हो? प्रश्नकर्ता की आयु पंद्रह सोलह से अधिक न होगी। मती बाबू ने उत्तर दिया, काठालिया। ब्राह्मण बालक ने कहा, मुझे रास्ते में नदी गाँव उतार देंगे क्या? बाबू ने स्वीकृति प्रकट करते हुए पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? ब्राह्मण बालक ने कहा, मेरा नाम तारापद है। गौरवर्ण बालक देखने में बड़ा सुंदर था। उसकी बड़ी बड़ी आँखों और मुस्कुराते हुए ओष्ठधरों पर सुललित सौकुमार्य झलक रहा था। वस्त्र के नाम पर उसके पास एक मैली सी धोती थी। उघड़ी हुई देह में किसी प्रकार का बाहुल्य न था। मानो किसी शिल्पी ने बड़े यत्न से निर्दोष सुडौल रूप में उसे गढ़ा हो। मानो वह पूर्व जन्म में तापस बालक रहा हो और निर्मल तपस्या के प्रभाव से उसकी देह का बहुत सा अतिरिक्त भाग क्षय होकर एक सम्मार्जित ब्राह्मण श्री परिस्फुट हो उठी हो। मतीलाल बाबू ने बड़े स्नेह से उससे कहा, बेटा स्नान कराओ, भोजन आदि यही होगा। तारापद बोला, ठहरिए। और वह तत्क्षण निसंकोच भोजन के आयोजन में सहयोग देने लगा। मतीलाल बाबू का नौकर अबंगाली था। मछली आदि काटने में वह इतना निपुण नहीं था। तारापद ने उसका काम स्वयं लेकर थोड़े ही समय में अच्छी तरह से वह कार्य संपन्न कर दिया और दो एक सब्ज़ी भी बड़ी कुशलता के साथ तैयार कर दी। भोजन बनाने का कार्य समाप्त होने पर तारापद ने नदी में स्नान करके पोटली खोली और एक सफ़ेद वस्त्र धारण किया। काट की एक छोटी सी कंघी लेकर सिर के बड़े बड़े बाल माथे से हटाकर गर्दन पर डाल दिए और स्वच्छ जनेऊ का धागा छाती पर लटकाकर नौका में मती बाबू के पास जा पहुँचा। मती बाबू उसे नौका के भीतर ले गए। वहाँ मती बाबू की स्त्री और उनकी नौ वर्षीय कन्या बैठी थी। मती बाबू की स्त्री अन्नपूर्णा इस सुंदर बालक को देखकर स्नेह से उच्छ्वासित हो उठी। मन ही मन कह उठी, आहा, किसका बच्चा है? कहाँ से आया है? इसकी माँ इसे छोड़कर किस प्रकार जीती होगी? यथा समय मती बाबू और इस लड़के के लिए पास पास दो आसन डाले गए। लड़का ऐसा भोजन प्रेमी न था। अन्नपूर्णा ने उसका अल्पाहार देखकर मन में सोचा कि घबरा रहा है। उसे यह वह खाने को बहुत अनुरोध करने लगी। किंतु जब वह भोजन से निवृत्त हो गया तो उसने कोई भी अनुरोध न माना। देखा गया लड़का हर काम अपनी इच्छा के अनुसार करता है, लेकिन ऐसे सहज भाव से करता है कि उसमें किसी प्रकार की जिद या हठ का आभास नहीं मिलता। उसके व्यवहार में लज्जा के लक्षण शेष मात्र भी दिखाई नहीं दिए।
सबके भोजनादि के बाद अन्नपूर्णा उसको पास बिठाकर प्रश्नों द्वारा उसका इतिहास जानने में प्रवृत्त हुई। कुछ भी विस्तृत विवरण संग्रह न हो सका। बस इतनी सी बात जान सकी कि लड़का सात आठ वर्ष की उम्र में ही स्वेच्छा से घर छोड़कर भाग आया है। अन्नपूर्णा ने प्रश्न किया, तुम्हारी माँ नहीं है? तारापद ने कहा, है। अन्नपूर्णा ने पूछा, वे तुम्हें प्यार नहीं करती? इसे अत्यंत विचित्र प्रश्न समझकर हँसते हुए तारापद ने कहा, प्यार क्यों नहीं करेंगी? अन्नपूर्णा ने प्रश्न किया तो फिर तुम उन्हें छोड़ क्यों आए? तारापद बोला, उनके और भी चार लड़के तथा तीन लड़कियाँ हैं। बालक के इस विचित्र उत्तर से व्यथित होकर अन्नपूर्णा ने कहा, मैया रे मैया, यह कैसी बात है? पाँच अंगुलियाँ हैं तो क्या एक अंगुली त्यागी जा सकती है? तारापद की उम्र कम थी, उसका इतिहास भी उसी मात्रा में संक्षिप्त था। किंतु लड़का बिल्कुल असाधारण था। वह अपने माता पिता का चौथा पुत्र था, शैशव में ही पितृहीन हो गया। बहु संतान वाले घर में भी तारापद सबको अत्यंत प्यारा था। माँ, भाई, बहन और मोहल्ले के सभी लोगों से वह अजस्र स्नेह लाभ करता। यहाँ तक कि गुरुजी भी उसे न मारते थे। मारते तो भी बालक के अपने पराये सभी उससे वेदना का अनुभव करते। ऐसी अवस्था में उसके घर छोड़ने का कोई कारण न था। जो उपेक्षित रोगी लड़का हमेशा चोरी करके पेड़ों के फल और गृहस्थों से उसका चौगुना प्रतिफल पाता घूमता फिरता, वह भी अपनी परिचित ग्राम सीमा के भीतर अपने कष्ट देने वाली माँ के पास ही पड़ा रहा। और समस्त ग्राम का यह दुलारा लड़का एक विदेशी यात्रा दल में शामिल होकर निर्ममता से ग्राम छोड़कर भाग खड़ा हुआ। श्रोताओं, यहाँ विदेशी यात्रा दल का अर्थ है नौटंकी की भांति बंगाल का लोक नाट्य रूप। लोग उसका पता लगाकर उसे गाँव लौटा लाए। उसकी माँ ने उसे छाती से लगाकर आंसुओं से आर्द्र कर दिया। उसकी बहनें रोने लगी। उसके बड़े भाई ने पुरुष अभिभावक का कठिन कर्तव्य पालन करने के उद्देश्य से उस पर मृदु भाव से शासन करके, यत्न करके अंत में अनुतप्त चित्त से खूब उसे प्यार किया और नाना प्रलोभनों से उसे वश में करने की चेष्टा की। किंतु बंधन, यही नहीं, स्नेह का बंधन भी उससे सहन न हुआ। उसके जन्म नक्षत्र ने उसे गृहहीन कर रखा था। वह जब भी देखता कि नदी में कोई विदेशी नौका अपनी रस्सी घसीटती जा रही है, गाँव के विशाल पीपल वृक्ष के तले दूर देश के किसी संन्यासी ने आश्रय लिया है, अथवा बंजारे नदी के किनारे ढालू मैदान में छोटी छोटी चटाइयाँ बांधकर कपचियाँ छीलकर टोकरियाँ बनाने में लगे हैं, तब बाह्य पृथ्वी की स्नेहहीन अज्ञात स्वाधीनता के लिए उसका मन बेचैन हो उठता। लगातार दो तीन बार भागने के बाद उसके कुटुंबियों और गाँव के लोगों ने उसकी आशा छोड़ दी।
पहले उसे एक यात्रा दल के साथ पकड़ा। सब अधिकारी उससे पुत्र के समान स्नेह करने लगे और वह दल के छोटे बड़े सभी का प्रिय हो गया। यही नहीं, जिस घर में यात्रा होती उस घर के मालिक, विशेषकर घर का महिला वर्ग, जब विशेष रूप से उसे बुलाकर उसका आदर मान करने लगा, तब एक दिन किसी से बिना कुछ कहे वह भटक कर जाने कहाँ चला गया। इसका फिर कोई पता न चल सका। तारापद हिरण शिशु के समान बंधन भीरु था और हिरण के समान ही संगीत प्रेमी भी। यात्रा के संगीत ने ही पहले उसे घर से विरक्त किया था। संगीत का स्वर उसकी समस्त धमनियों में कंपन पैदा कर देता था और संगीत की ताल पर उसके सर्वांग में आंदोलन उपस्थित हो जाता। जब वह बिल्कुल बच्चा था, तब भी वह संगीत सभाओं में जिस प्रकार संयत गंभीर प्रौढ़ भाव से आत्मविस्मृत होकर बैठा बैठा झूमने लगता, उसे देखकर प्रवीण लोगों के लिए भी हँसी संवरण करना कठिन हो जाता। केवल संगीत ही क्यों? वृक्ष के घने पत्तों पर जब श्रावण की वृष्टि धारा पड़ती, आकाश में मेघ गरजते, पवन अरण्य में मातृहीन दैत्य शिशु की भांति क्रंदन करता रहता, तब उसका चित्त मानो उच्छृंखलित हो जाता। निस्तब्ध दोपहरी में आकाश में बड़ी दूर से आती चील की पुकार, वर्षा ऋतु की संध्या में मेढकों का कलरव, गहन रात में सियारों की चित्कार ध्वनि, सभी उसको आकृष्ट करते। संगीत के इस मोह से आकृष्ट होकर वह शीघ्र ही पांचाली दल में भर्ती हो गया। पांचाली दल, अर्थात लोकगीतों का दल। मंडली का अध्यक्ष उसे बड़े यत्न से गाना सिखाने और पांचाली कंठस्थ कराने में प्रवृत्त हुआ और उसे वक्ष पिंजर के पक्षी की भांति प्रिय समझकर स्नेह करने लगा। पक्षी ने थोड़ा बहुत गाना सीखा और एक दिन तड़के उड़कर चला गया। अंतिम बार वह जिम्नास्टिक कराने वाले दल में शामिल हुआ। जेठ के अंतिम दिनों से लेकर आषाढ़ के समाप्त होने तक अंचल में जगह जगह क्रमानुसार समवेत रूप से अनुष्ठित मेले लगते। उनके उपलक्ष्य में यात्रा वालों के दो तीन दल, पांचाली गायक, कवि, नर्तकियाँ और अनेक प्रकार की दुकानें छोटी छोटी नदियों, उपनदियों के रास्ते, नौकाओं के द्वारा एक मेले के समाप्त होने पर दूसरे मेले में घूमती रहती। पिछले वर्ष से कलकत्ता की एक छोटी जिम्नास्टिक मंडली इस पर्यटनशील मेले के मनोरंजन में सहयोग दे रही थी। तारापद ने पहले तो नौकारूढ़ दुकानदारों के साथ मिलकर मेले में पान की गिलौरियाँ बेचने का भार लिया। बाद में अपने स्वाभाविक कौतूहल के कारण इस जिम्नास्टिक दल के अद्भुत व्यायाम नैपुण्य से आकृष्ट होकर उनमें प्रवेश किया। तारापद ने अपने आप अभ्यास करके अच्छी तरह वंशी बजाना भी सीख लिया था। जिम्नास्टिक के समय वह द्रुत ताल पर लखनऊ की ठुमरी के सुर में बंसी बजाता, यही उसका एकमात्र काम था। उसका आखिरी पलायन इसी दल से हुआ था। उसने सुना था कि नंदीग्राम के जमींदार बाबू बड़ी धूमधाम से एक शौकिया यात्रा दल बना रहे हैं। अतः वह अपनी छोटी सी पोटली लेकर नंदीग्राम की यात्रा की तैयारी कर रहा था। इसी समय उसकी भेंट मती बाबू से हो गई।
एक के बाद एक नाना दलों में शामिल होकर भी तारापद ने अपनी स्वाभाविक कल्पना प्रवीण प्रकृति के कारण किसी भी दल की विशेषता प्राप्त नहीं की थी। वह अंतःकरण से बिल्कुल निर्लिप्त और मुक्त था। संसार में उसने सर्वदा अनेक कुत्सित बातें सुनी और अनेक अशोभन दृश्य देखे, किंतु उन्हें उसके मन में संचित होने का रत्ती भर भी अवकाश न मिला। उस लड़के का ध्यान किसी ओर था ही नहीं। अन्यान्य बातों की भांति किसी प्रकार का अभ्यास बंधन भी उसके मन को बाध्य न कर सका। वह उस संसार में पंकिल जल के ऊपर शुभ्र पक्ष राजहंस की भांति तैरता फिरता। कौतूहल वश वह जितनी बार भी डुबकी लगाता, उसके पंख न तो भीग पाते थे और न ही मलिन हो पाते थे। इसी कारण इस गृह त्यागी लड़के के मुख पर एक शुभ्र स्वाभाविक तारुण्य अम्लान भाव से झलकता रहा। उसके यही मुखश्री देखकर प्रवीण दुनियादार मतीलाल बाबू ने बिना कुछ पूछे, बिना संदेह किए बड़े प्यार से उसका आह्वान किया था। भोजन समाप्त होने पर नौका चल पड़ी। अन्नपूर्णा बड़े स्नेह से ब्राह्मण बालक से उसके घर की बातें, उसके स्वजन कुटुंबियों का समाचार पूछने लगी। तारापद ने अत्यंत संक्षेप में उनका उत्तर देकर बाहर आकर परित्राण पाया। बाहर परिपूर्णता की अंतिम सीमा तक भरकर वर्षा की नदी ने अपने आत्मविस्मित उद्दाम चांचल्य से कीर्ति माता को मानो उद्विग्न कर दिया था। मेघमुक्त धूप में नदी किनारे की अर्धनिमग्न कृत श्रेणी एवं उसके ऊपर के सरस सघन ईख के खेत और उससे भी ऊपर परवर्ती देश में दूर दिगंतित चुंबित नीलांजन वर्ण वन रेखा, सभी कुछ मानो किसी काल्पनिक कथा की सोने की छड़ी के स्पर्श से सद्य जागृत नवीन सौंदर्य की भांति नीरव नीलाकाश की मुग्ध दृष्टि के सम्मुख परिस्फुट हो उठा हो। सभी कुछ मानो सजीव, स्पंदित, प्रगल्भ, प्रकाश में उद्भासित नवीनता से पूर्ण और प्राचुर्य से परिपूर्ण हो। तारापद ने नौका की छत पर पाल की छाया में जाकर आश्रय लिया। ढालू हरा मैदान, पानी से भरे पाट के खेत, गहन श्याम लहराते हुए धान, घाट से गाँव की ओर जाने वाले संकरे रास्ते, सघन वन वेष्टित छाया में गाँव, एक के बाद एक उसकी आँखों के सामने से निकलने लगे। जल, स्थल, आकाश, चारों ओर की यह गतिशीलता, सजीवता, मुखरता, आकाश पृथ्वी की यह व्यापकता और वैचित्र एवं निर्लिप्तता, सुदूरता, यह अत्यंत विस्तृत चिरस्थायी निर्निमेष नीरव वाक्यविहीन विश्व तरुण बालक के परम आत्मीय थे। वह फिर भी इस चंचल मानव को क्षण भर के लिए भी स्नेह बाहुओं में बांधने की कोशिश नहीं करता था। नदी के किनारे बछड़े पूंछ उठाए दौड़े जाते थे।
गाँव के टट्टू रस्सी से बंधे अपने अगले पैर के बल कूदते घास चरते फिरते थे। मछरंग पक्षी मछुओं के जाल बांधने के बाँस के डंडे से बड़े वेग से पानी में झप कूद कर मछली पकड़ रहा था। लड़के पानी में खेल रहे थे। लड़कियाँ उच्च स्वर से हंसकर बातें करती हुई छाती तक गहरे पानी में अपना वस्त्रांचल फैलाकर दोनों हाथों से उसे धो रही थीं। आंचल कमर में खोसे मेहरी ने डालियाँ लेकर मछुओं से मछली खरीद रही थी। वह इन सबको चिर नूतन आश्रांत कौतूहल से बैठा देखता था। उसकी दृष्टि में पिपासा किसी भी तरह निवृत्त नहीं होती थी। नौका की छत पर जाकर तारापद ने धीरे धीरे खिवैया मांझियों से बातचीत छेड़ दी। बीच बीच में आवश्यकता अनुसार वह मल्लाहों के हाथ से लगी लेकर खुद ही ठेलने लग जाता। मांझियों को जब हुक्का पानी पीने की ज़रूरत पड़ती, तब वह स्वयं जाकर हाल संभाल लेता और जब जिधर हाल मोड़ना आवश्यक होता, वह दक्षतापूर्वक संपन्न कर देता। संध्या होने के कुछ पूर्व अन्नपूर्णा ने तारापद को बुलाकर पूछा, रात में तुम क्या खाते हो? तारापद बोला, जो मिल जाता है वही खा लेता हूँ, रोज तो खाता भी नहीं। इस सुंदर ब्राह्मण बालक की आतिथ्य ग्रहण करने की उदासीनता अन्नपूर्णा को थोड़ी कष्टकर प्रतीत हुई। उनकी बड़ी इच्छा थी कि खिला पिलाकर पहना ओढ़ाकर इस गृहच्युत यात्री बालक को संतुष्ट करे। किंतु वह किससे संतुष्ट होगा यह वह ना जान सकी। नौकरों को बुलाकर गाँव से दूध, मिठाई आदि खरीद मंगाने में अन्नपूर्णा ने धयम धाम मचा दी। तारापद ने पेट भर भोजन तो किया, किंतु दूध नहीं पिया। मौन स्वभाव मतीलाल बाबू तक ने उससे दूध पीने का अनुरोध किया। उसने संक्षेप में कहा, मुझे अच्छा नहीं लगता। नदी पर दो तीन दिन बीत गए। तारापद ने भोजन बनाने, सौदा खरीदने से लेकर नौका चलाने तक सब कामों में स्वेच्छता और तत्परता से योग दिया। जो भी दृश्य उसकी आँखों के सामने आता, उसी ओर तारापद की कौतूहलपूर्ण दृष्टि दौड़ जाती। जो भी काम वह हाथ में लेता, उसे कुशलता से निभाता। उसका मन सर्वदा ही गतिशील बना रहता। इसी कारण वह इस नित्य चलायमान प्रकृति की भांति सर्वदा निश्चिंत उदासीन रहता, किंतु सर्वदा क्रियासक्त भी। यूँ तो हर मनुष्य की अपनी एक स्वतंत्र अधिष्ठान भूमि होती है, किंतु तारापद इस अनंत नीलांबरवाही शिव प्रवाह की एक आनंदोज्वल तरंग था। भूत भविष्य के साथ उसका कोई संबंध न था। आगे बढ़ते जाना ही उसका एकमात्र काम था। इधर बहुत दिनों तक नाना संप्रदायों के साथ योग देने के कारण अनेक प्रकार की मनोरंजनी विद्याओं पर उसका अधिकार हो गया था। किसी भी प्रकार की चिंता से आच्छन्न न रहने के कारण उसके निर्मल स्मृति तट पर सारी बातें अद्भुत सहज ढंग से अंकित हो जाती। पांचाली कथकथा, कीर्तन गान, यात्रा, अभिनय के लंबे अवतरण उसे कंठस्थ थे।
मतीलाल बाबू अपनी नित्य प्रति की प्रथा के अनुसार एक दिन संध्या के समय अपनी पत्नी और कन्या को रामायण पढ़कर सुना रहे थे। लवकुश की कथा की भूमिका चल रही थी। तभी तारापद अपना उत्साह संवरण न कर पाने के कारण नौका की छत से उतर आया और बोला, किताब रहने दें, मैं लवकुश का गीत गाता हूँ, आप सुनते चलिए। यह कहकर उसने लवकुश की पांचाली शुरू कर दी। बांसुरी के से सुमिष्ट उन्मुक्त स्वर में वह बड़ी तेज गति से दासुराय के अनुप्रासों की वर्षा करने लगा। डांडी, मछुए सभी दरवाजे पर आकर झुके पड़ रहे। उस नदी नीर के संध्याकाश में हास्य, करुणा और संगीत का एक अपूर्व रसस्रोत प्रवाहित होने लगा। दोनों निस्तब्ध किनारे कौतूहलपूर्ण हो उठे। पास से जो नौकाएँ गुजर रही थीं, उनमें बैठे लोग क्षण भर के लिए उत्कंठित होकर उसी ओर कान लगाए रहे। जब गीत समाप्त हो गया तो सभी ने व्यथित चित्त से लंबी सांस लेकर सोचा, इतनी जल्दी क्यों समाप्त हो गया? सजल नैना अन्नपूर्णा की इच्छा हुई कि उस लड़के को गोद में बैठाकर छाती से लगाकर उसका माथा चूम ले। मतीलाल बाबू सोचने लगे, इस लड़के को यदि किसी प्रकार अपने पास रख सकूँ तो पुत्र का अभाव पूरा हो जाए। केवल छोटी बालिका चारू शशि का अंतःकरण ईर्ष्या और विद्वेष से परिपूर्ण हो उठा। चारू शशि अपने माता पिता की इकलौती संतान और उसके स्नेह की एकमात्र अधिकारिणी थी। उसकी धुन और हठ की कोई सीमा न थी। खाने, पहनने, बाल बनाने के संबंध में उसका अपना स्वतंत्र मत था, किंतु उस मत में तनिक भी स्थिरता नहीं थी। जिस दिन कहीं निमंत्रण होता, उस दिन उसकी माँ को यह भय रहता कि कहीं लड़की साज श्रृंगार को लेकर कोई असंभव जिद न कर बैठे। यदि दैवात कभी केश बंधन उसके मन के अनुकूल न हुआ तो फिर उस दिन चाहे जितनी बार बाल खोलकर, चाहे जितने प्रकार से बांधे जाते, वह किसी तरह संतुष्ट न होती और अंत में रोना धोना मच जाता। हर बात में यही दशा थी। पर कभी कभी जब उसका चित्त प्रसन्न रहता तो उसे किसी प्रकार कोई आपत्ति न होती। उस समय वह प्रचुर मात्रा में स्नेह प्रकट करके अपने माँ से लिपट कर चूम कर हंसती हुई बात करते करते उसे एकदम परेशान कर डालती। यह छोटी बालिका एक दुभेद पहेली थी। यह बालिका अपने दुर्योधि हृदय के पूरे वेग का प्रयोग करके मन ही मन विषम ईर्ष्या से तारापद का निरादर करने लगी। माता पिता को भी उसने पूरी तरह से उद्विग्न कर डाला। भोजन के समय रोदनोन्मुखी होकर भोजन के पात्र को ठेल कर फेंक देती। खाना उसको रुचिकर न लगता, नौकरानी को मारती, सभी बातों में अकारण शिकायत करती। जैसे जैसे तारापद की विद्याएँ उसका एवं अन्य सबका मनोरंजन करने लगी वैसे वैसे मानो उसका क्रोध बढ़ने लगा। तारापद में कोई गुण है, इसे उसका मन स्वीकार करने से विमुख रहता और उसका प्रमाण जब प्रबल होने लगता तो उसके असंतोष की मात्रा भी बढ़ जाती। तारापद ने जिस दिन लवकुश का गीत सुनाया, उस दिन अन्नपूर्णा ने सोचा, संगीत से वन के पशु तक वश में आ जाते हैं। आज शायद मेरी लड़की का मन पिघल गया है। उससे पूछा, चारू, कैसा लगा? उसने कोई उत्तर दिए बिना बड़े ज़ोर से सिर हिला दिया। भाषा में इस मुद्रा का तजुर्बा करने पर यह रूप होता कि जरा भी अच्छा नहीं लगा और ना ही कभी अच्छा लगेगा। चारू के मन में ईर्ष्या का उदय हुआ है, यह समझकर उसकी माँ ने चारू के सामने तारापद के प्रति स्नेह प्रकट करना कम कर दिया। संध्या के बाद जब चारू जल्दी जल्दी खाकर सो जाती, तब अन्नपूर्णा नौका कक्ष के दरवाजे के पास आकर बैठती और मती बाबू और तारापद बाहर बैठते और अन्नपूर्णा के अनुरोध से तारापद गाना शुरू करता। उसके गाने से जब नदी के किनारे की विश्राम नीरवता ग्राम श्री संध्या के विपुल अंधकार में मुग्ध निस्तब्ध हो जाती और अन्नपूर्णा का कोमल हृदय स्नेह और सौंदर्य रस से उछलने लगता, तब सहसा चारू बिस्तर से उठकर तेज़ी से आकर सरोष रोती हुई कहती, माँ, तुमने क्या शोर मचा रखा है? मुझे नींद नहीं आती। माता पिता उसको अकेला सुलाकर तारापद को घेरकर संगीत का आनंद ले रहे हैं। यह उसे एकदम असहाय हो उठता। इस दीप्त कृष्णा नयना बालिका की स्वाभाविक उग्रता तारापद को बड़ी ही मनोरंजक प्रतीत होती। उसने इसे कहानी सुनाकर, गाना गाकर, बंसी बजाकर वश में करने की बहुत चेष्टा की, किंतु किसी भी प्रकार सफल न हुआ। केवल जब मध्यान्ह में तारापद नदी में स्नान करने उतरता, परिपूर्ण जलराशि में अपनी गौरवर्ण सरल कमनीय देह को तैरने की अनेक प्रकार की क्रीड़ाओं में संचलित करता, तरुण जल देवता के सामने शोभा पाता, तब बालिका का कौतूहल आकर्षित हुए बिना नहीं रहता। वह इसी समय की प्रतीक्षा करती रहती। किंतु आंतरिक इच्छा का किसी को भी पता न लगने देती। और यह अशिक्षापटु अभिनेत्री ध्यानपूर्वक ऊनी गुलुबंद बुनने का अभ्यास करती हुई बीच बीच में मानो अत्यंत उपेक्षा भरी दृष्टि से तारापद की संतरण लीला देखा करती। नंदीग्राम कब का छूट गया, तारापद को पता ही न चला। विशाल नौका अत्यंत मृदुमंद गति से कभी पाल तान कर, कभी रस्सी खींचकर अनेक नदियों की शाखा प्रशाखा में होकर चलने लगी। नौकारोहियों के दिन भी इन सभी नदी उपनदियों के समान शांति सौंदर्यपूर्ण वैचित्र्य के बीच सहज सौम्य गति से मृदुमिष्ट कलरव में प्रवाहित होने लगे। किसी को किसी प्रकार की जल्दी न थी। दोपहर को स्नानागार में बहुत समय व्यतीत होता और इधर संध्या होते न होते बड़े दिखने वाले किसी गाँव के किनारे घट के समीप झिल्ली मंदिरित खदोखचित वन के पास नौका बाँध दी जाती। इस प्रकार दस एक दिन में नौका काठलिया पहुँची। जमींदार के आगमन पर घर से पालकी और टट्टुओं का समागम हुआ और हाथ में बाँस की लाठी धारण किए सिपाही चौकीदारों के दल ने बार बार बंदूक की खाली आवाज़ से गाँव के उत्कंठित काक समाज को मुखर कर दिया।
इस सारे समारोह में समय लगा। इस बीच तारापद ने तेज़ी से नौका से उतरकर एक बार सारे गाँव का चक्कर लगा डाला। किसी को दादा, किसी को काका, किसी को दादी, किसी को मौसी कहकर दो तीन घंटे में सारे गाँव के साथ सौहार्द बंधन स्थापित कर लिया। कहीं भी उसके लिए स्वभावतः कोई बंधन नहीं था। इससे यह बालक गजब की शीघ्रता और आसानी के साथ सबके साथ परिचय कर लेता था। तारापद ने देखते ही देखते थोड़े ही दिनों में गाँव के समस्त हृदयों पर अपना अधिकार कर लिया। इतनी आसानी से हृदय हरण करने का कारण यह था कि तारापद हरेक के साथ उसका अपना बनकर स्वाभाविक रूप से योग दे सकता था। वह किसी भी प्रकार के विशेष संस्कारों द्वारा बंधा नहीं था। अतएव सभी अवस्थाओं और सभी कामों में उसमें एक प्रकार की सहज प्रवीणता थी। बालकों के लिए वह बिल्कुल स्वाभाविक बालक था और श्रेष्ठ और स्वतंत्र वृद्धों के लिए वह बालक तो न रहता, किंतु पुरखा भी नहीं। चरवाहों के साथ वह चरवाहा रहता था, फिर भी ब्राह्मण। हर एक के हर काम में वह चिरकाल के सहयोगी के समान अभ्यस्त भाव से हस्तक्षेप करता। हलवाई की दुकान पर बातें करते करते हलवाई कह उठता, भैया जी जरा बैठना, मैं अभी आता हूँ। तारापद दुकान पर बैठकर साल के पत्ते से संदेश पर बैठी मक्खियाँ उड़ाने लगता। मिठाइयाँ बनाने में भी वह पक्का था। करघे का मर्म भी उसे थोड़ा बहुत मालूम था। कुम्हार का चाक चलाना भी उसके लिए बिल्कुल नया न था। तारापद ने सारे गाँव को वश में कर लिया। केवल ग्रामवासिनी एक बालिका की ईर्ष्या वह अभी तक नहीं जीत पाया था। यह बालिका उग्र भाव से उसके दूर निर्वासन की कामना करती थी। यही जानकर शायद तारापद इस गाँव में इतने दिन अबाध्य बना रहा। किंतु बालिकावस्था में भी नारी के अंतर रहस्य का भेद जानना बहुत कठिन होता है। चारू शशि ने इसका प्रमाण दिया। ब्राह्मण पुरोताहिन की कन्या सोनमणि पाँच वर्ष की अवस्था में विधवा हो गई। वह चारू की समवयस्का सहेली थी। अस्वस्थ होने के कारण वह घर पर ही थी, जिसके कारण सहेली से कुछ दिनों तक उसकी भेंट न हो सकी। स्वस्थ होकर जिस दिन वह भेंट करने आई, उस दिन प्रायः अकारण ही दोनों सहेलियों में कुछ मनोमालिन्य की नौबत आ गई। दरअसल चारू ने अत्यंत विस्तार से बात आरंभ की थी। उसने सोचा था कि तारापद नामक अपने निर्वाजित परम रत्न को जुटाने की बात का विस्तार पूर्वक वर्णन करके वह अपनी सहेली के कौतुक एवं विस्मय को आकाश पर चढ़ा देगी। किंतु जब उसने सुना कि तारापद सोनमणि के लिए तनिक भी अपरिचित नहीं था, पुरोतहीन को वह मौसी कहता है और सोनमणि उसको भैया कहकर पुकारती है। जब उसने सुना कि तारापद ने केवल बांसुरी पर कीर्तन का सुर बजाकर माता और पुत्री का मनोरंजन ही नहीं किया है, सोनमणि के अनुरोध से उसके लिए अपने हाथों बाँस की बांसुरी भी बनाकर दी है। न जाने कितने दिनों से वह उसे ऊँची डाल से फल और कंटक शाखा से फूल तोड़कर देता रहा है। तब चारू के अंतःकरण को मानो तप्त शूल बेंधने लगा।
चारू समझती थी कि तारापद विशेष रूप से उन्हीं का तारापद था, अत्यंत गुप्त रूप से संरक्षित। अन्य साधारण जन केवल उसका थोड़ा बहुत आभास मात्र पाएँगे। किसी भी तरह उसका सामीप्य न पा सकेंगे। दूर से ही उसके रूप गुण पर मुग्ध होंगे और चारू शशि को धन्यवाद देते रहेंगे। यही अद्भुत दुर्लभ दैवलब्ध ब्राह्मण बालक सोनमणि के लिए सहज गम्य क्यों हुआ? हम यदि इसे इतना यत्न करके न लाते, इतने यत्न से न रखते तो सोनमणि आदि इसका दर्शन कहाँ से पाती? सोनमणि का भैया शब्द सुनते ही उसके सारे शरीर में आग लग गई। चारू जिस तारापद को मन ही मन विद्वेष बाणों से जर्जर करने की चेष्टा करती रही है, उसी के एकाधिकार को लेकर इतना प्रबल उद्वेग क्यों? किसका सामर्थ्य है जो यह समझे? उसी दिन किसी अन्य तुच्छ बात के सहारे सोनमणि के साथ चारू की गहरी कट्टी हो गई और वह तारापद के कमरे में जाकर उसकी प्रिय वंशी को लेकर उस पर कूद कूद कर उसे कुचलती हुई निर्दयतापूर्वक तोड़ने लगी। चारू जब प्रचंड रोष में इस वंशी ध्वंस के कार्य में व्यस्त थी, तभी तारापद ने कमरे में प्रवेश किया। बालिका की यह प्रलय मूर्ति देखकर उसे आश्चर्य हुआ, बोला, चारू, मेरी वंशी क्यों तोड़ रही हो? चारू रक्त नेत्रों से और लाल मुख से, ठीक कह रही हूँ अच्छा कर रही हूँ, कहकर टूटी हुई वंशी को और दो चार अनावश्यक लाते मारकर उच्छ्वासित कंठ से रोती हुई कमरे के बाहर चली गई। तारापद ने वंशी उठाकर उलट पुलट कर देखी, अब उसमें कोई दम न था। अकारण ही अपनी पुरानी वंशी की यह आकस्मिक दुर्गति देखकर वह अपनी हँसी रोक न सका। चारू शशि दिनों दिन उसके परम कौतुक का विषय बनती जा रही थी। उसके कौतुक का एक और क्षेत्र था, मतीलाल बाबू की लाइब्रेरी में अंग्रेज़ी की तस्वीरों वाली किताबें। बाहरी जगत से उसका यथेष्ट परिचय हो चुका था, किंतु तस्वीरों के इस जगत में वह किसी भी प्रकार अच्छी तरह प्रवेश नहीं कर पाता था। कल्पना द्वारा वह अपने मन में बहुत कुछ जमा कर लेता था, किंतु उससे उसका मन किसी भी प्रकार तृप्त नहीं होता था। तस्वीरों की पुस्तकों के प्रति तारापद का यह आग्रह देखकर एक दिन मतीलाल बाबू बोले, अंग्रेज़ी सीखोगे तब तुम इन सारी तस्वीरों का अर्थ समझ लोगे। तारापद ने तुरंत कहा, सीखूँगा। मती बाबू ने खूब खुश होकर गाँव के एंट्रेंस स्कूल के हेडमास्टर राम रतन बाबू को प्रतिदिन संध्या समय इस लड़के को अंग्रेज़ी पढ़ाने के लिए नियुक्त कर दिया। तारापद अपनी प्रखर स्मरण शक्ति एवं अखंड मनोयोग के साथ अंग्रेज़ी अध्ययन में प्रवृत्त हुआ। मानो वह किसी नवीन दुर्गम राज्य में भ्रमण करने निकला हो। उसने पुराने जगत के साथ कोई संपर्क न रखा। मोहल्ले के लोग अब उसे न देख पाते। जब वह संध्या के पहले निर्जन नदी तट पर तेज़ी से टहलते टहलते पाठ कंठस्थ करता, तब उसका उपासक बालक संप्रदाय दूर से खिन्न चित्त होकर संभ्रम पूर्वक उसका निरीक्षण करता। उसके पाठ में बाधा डालने का साहस न कर पाता।
चारू भी आजकल उसे बहुत नहीं देख पाती थी। पहले तारापद अंतपुर में जाकर अन्नपूर्णा के स्नेह दृष्टि के सामने बैठकर भोजन करता था, किंतु इसके कारण कभी कभी देर भी हो जाती थी। इसलिए उसने मती बाबू से अनुरोध करके अपने भोजन की व्यवस्था बाहर करा ली। अन्नपूर्णा ने व्यथित होकर इस पर आपत्ति प्रकट की, किंतु अध्ययन के प्रति बालक का उत्साह देखकर अत्यंत संतुष्ट होकर मती बाबू ने इस नई व्यवस्था का अनुमोदन किया। तभी सहसा चारू भी जिद कर बैठी कि मैं भी अंग्रेज़ी सीखूँगी। उसके माता पिता ने अपनी कन्या के इस प्रस्ताव को पहले तो परिहास का विषय समझकर स्नेह मिश्रित हँसी उड़ाई। किंतु कन्या ने तुरंत इस प्रस्ताव के परिहास से अंश को प्रचुर अश्रु जलधारा से पूर्ण रूप से धो डाला। अंत में इस स्नेह दुर्बल निरुपाय अभिभावकों ने बालिका के प्रस्ताव को गंभीरता से स्वीकार कर लिया। तारापद के साथ साथ चारू भी मास्टर से पढ़ने लग गई। किंतु पढ़ना लिखना इस अस्थिर चित्त बालिका के स्वभाव के विपरीत था। वह स्वयं तो कुछ सीख नहीं पाई, बस तारापद की पढ़ाई में विघ्न डालने लगी। वह पिछड़ जाती, पाठ कंठस्थ न करती, किंतु फिर भी वह किसी भी प्रकार तारापद के पीछे न रहना चाहती। तारापद के उससे आगे निकलकर नया पाठ लेने पर वह बहुत रुष्ट होती, यहाँ तक कि रोने धोने से भी बाज न आती। तारापद की पुरानी पुस्तक समाप्त कर नई पुस्तक खरीदने पर उसके लिए भी नई पुस्तक खरीदनी पड़ती। तारापद छुट्टी के समय स्वयं के कमरे में बैठकर लिखता और पाठ कंठस्थ करता। यह उस ईर्ष्या परायणा बालिका से सहन न होता। वह छिपकर उसके लिखने की कॉपी पर स्याही उढेल देती, कलम चुराकर रख लेती। यहाँ तक कि किताब में जिसका अभ्यास करना होता, वह अंश फाड़ डालती। तारापद बालिका की यह सारी धृष्टता आमोद पूर्वक सहता, असहाय होने पर मारता, किंतु किसी भी प्रकार उसको नियंत्रित न कर सका। दैवात एक उपाय निकल आया। एक दिन बहुत खींचकर निरुपाय तारापद स्याही से रंगी अपनी लिखने की कॉपी फाड़ फेंक कर गंभीर खिन्न मुद्रा में बैठा था। दरवाजे के पास आकर चारू ने सोचा कि आज मार पड़ेगी, किंतु उसकी प्रत्याशा पूर्ण नहीं हुई। तारापद बिना कुछ कहे चुपचाप बैठा रहा। बालिका कमरे के भीतर बाहर चक्कर काटने लगी। बारंबार उसके इतने समीप से निकलती कि तारापद चाहता तो अनायास ही उसकी पीठ पर एक थप्पड़ जमा सकता था, किंतु वह ऐसा न कहकर गंभीर ही बना रहा। बालिका बड़ी मुश्किल में पड़ गई। किस प्रकार क्षमा प्रार्थना करनी होती है, इस विद्या का उसने कभी अभ्यास ही न किया था। अतएव उसका अनुतप्त क्षुद्र हृदय अपने सहपाठी से क्षमा याचना करने के लिए अत्यंत कातर हो उठा। अंत में कोई उपाय न देखकर फटी हुई लेख पुस्तिका का एक टुकड़ा लेकर तारापद के पास बैठकर खूब बड़े बड़े अक्षरों में लिखा, मैं फिर कभी किताब पर स्याही नहीं फैलाऊँगी।
लिखना समाप्त कर उस लेख की ओर तारापद का ध्यान आकर्षित करने के लिए अनेक प्रकार की चंचलता प्रदर्शित करने लगी। यह देखकर तारापद हँसी न रोक सका, वह हंस पड़ा। इस पर बालिका लज्जा और क्रोध से अधीर होकर कमरे से भाग गई। जिस कागज़ पर उसने अपने हाथ से दीनता प्रकट की थी, उसको अनंत काल के लिए और अनंत जगत से बिल्कुल लोप कर पाती तो उसके हृदय का गहरा क्षोभ मिट सकता। उधर संकुचित चित्त सोनमणि एक दो दिन अध्ययनशाला के बाहर घूम फिरकर झाँक कर चली गई। सहेली चारुशशि के साथ और सब बातों में उसका विशेष बंधुत्व था, किंतु तारापद के संबंध में वह चारू को अत्यंत भय और संदेह से देखती थी। चारू जिस समय अंतःपुर में होती, उसी समय का पता लगाकर सोनमणि संकोच करते हुए तारापद के द्वार के पास आकर खड़ी होती। तारापद किताब से मुँह उठाकर सस्नेह कहता, क्यों सोना, क्या समाचार है? मौसी कैसी हैं? सोनमणि कहती, बहुत दिन से नहीं आए, माँ ने तुमको एक बार चलने के लिए कहा है। कमर में पीड़ा होने के कारण वह तुम्हें देखने नहीं आ सकती। शायद इसी बीच सहसा चारू आकर उपस्थित होती। सोनमणि घबरा जाती, जैसे वह मानो छिप कर अपनी सहेली की संपत्ति चुराने आई हो। चारू आवाज़ को सप्तम पर चढ़ाकर, भौं चढ़ाकर मुँह बनाकर कहती, है सोना, तू पढ़ने के समय हल्ला मचाने आती है, मैं अभी जाकर पिताजी से कह दूँगी। मानो वह स्वयं तारापद की एक प्रवीण अभिभाविका हो, उसके पढ़ने लिखने में लेश मात्र की भी बाधा न पड़े, मानो रात दिन बस इसी पर उसकी दृष्टि रहती हो। किंतु वह स्वयं किस अभिप्राय से इस असमय में तारापद के पढ़ने के कमरे में आकर उपस्थित हुई थी, यह अंतर्यामी से छिपा नहीं था और तारापद भी इसे अच्छी तरह जानता था। किंतु बेचारी सोनमणि डरकर उसी क्षण हज़ारों झूठी कैफियत देती, अंत में जब चारू घृणापूर्वक उसको मिथ्यावादिनी कहकर संबोधित करती तो वह लज्जित, शंकित, पराजित होकर व्यथित चित्त से लौट जाती। दयाद्र तारापद उसको बुलाकर कहता, सोना, आज संध्या समय मैं तेरे घर आऊँगा अच्छा? चारू सर्पिणी के समान फुफकारती हुई कह उठती, हाँ जाओगे, तुम्हें पाठ नहीं याद करना है, मैं मास्टर साहब से न कह दूँगी। चारू की इस धमकी से न डरकर तारापद एक दो दिन संध्या के बाद पुरोहित जी के घर गया था। तीसरी या चौथी बार चारू ने कोरी धमकी न देकर धीरे धीरे एक बार बाहर से तारापद के कमरे के दरवाजे पर सांकल चढ़ाकर माँ के मसाले के बक्स का ताला लगा दिया। सारी संध्या तारापद को इसी तरह बंदी अवस्था में रखकर भोजन के समय द्वार खोला। गुस्से के कारण तारापद कुछ न बोला और बिना खाए चले जाने की तैयारी करने लगा। उस समय अनुतप्त व्याकुल बालिका हाथ जोड़कर विनयपूर्वक बारंबार कहने लगी, मैं तुम्हारे पैरों पड़ती हूँ, मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूँगी, तुम खाकर जाना।
इससे भी जब तारापद वश में न आया तो वह अधीर होकर रोने लगी। संकट में पड़कर तारापद लौटकर भोजन करने बैठ गया। चारू ने कितनी बार अकेले में प्रतीक्षा की कि वह तारापद के साथ सद्व्यवहार करेगी, फिर कभी उसे एक क्षण के लिए भी परेशान नहीं करेगी। किंतु सोनमणि आदि अन्य पाँच जनों के बीच में आ पड़ते ही न जाने कैसे उसका मिजाज बिगड़ जाता और वह किसी भी प्रकार आत्मनियंत्रण नहीं कर पाती। कुछ दिन जब ऊपर ऊपर से वह भलमनसाहत बरतती, तभी किसी आगामी विप्लव के लिए तारापद सतर्कतापूर्वक प्रस्तुत हो जाता। आक्रमण हठात किस कारण किस दिशा से होगा यह कहा नहीं जा सकता। उसके प्रचंड तूफ़ान के बाद प्रचुर अश्रु की वर्षा, उसके बाद प्रसन्न शांति। इस तरह लगभग दो वर्ष बीत गए। इतने लंबे समय तक तारापद कभी किसी के पास बंध कर नहीं रहा। शायद पढ़ने लिखने में उसका मन एक अपूर्व आकर्षण से बंध गया था। लगता है वयोवृद्धि के साथ उसकी प्रकृति में भी परिवर्तन आरंभ हो गया था और स्थिर बैठे रहकर संसार की कुछ सुख स्वच्छंदता का भोग करने की भी ओर उसका मन लग रहा था। कदाचित उसकी सहपाठिनी बालिका का स्वाभाविक दौरात्म, चंचल सौंदर्य, अलक्षित भाव उसके हृदय पर बंधन फैला रहा था। इधर चारू की अवस्था ग्यारह पार कर गई। मती बाबू ने खोज कर अपनी पुत्री के विवाह के लिए दो तीन अच्छे अच्छे रिश्ते जुटाए। कन्या की अवस्था विवाह के योग्य हुई जानकर मती बाबू ने उसका अंग्रेज़ी पढ़ना और बाहर निकलना बंद कर दिया। इस आकस्मिक अवरोध पर घर के भीतर चारू ने भारी आंदोलन उपस्थित कर दिया। तब अन्नपूर्णा ने एक दिन मती बाबू को बुलाकर कहा, पात्र के लिए तुम इतनी खोज क्यों करते फिर रहे हो? तारापद अच्छा लड़का तो है और तुम्हारी लड़की भी उसको पसंद है। सुनकर मती बाबू ने बड़ा विस्मय प्रकट किया, कहा, भला यह भी कभी हो सकता है? तारापद का कुल शील कुछ भी ज्ञात नहीं। मेरी इकलौती लड़की है, मैं उसे अच्छे घर में देना चाहता हूँ। एक दिन राय डंगा के बाबुओं के घर से लोग लड़की को देखने आए। वस्त्राभूषण पहनाकर चारू को बाहर लाने की चेष्टा की गई। वह सोने के कमरे का द्वार बंद कर कर बैठ गई। किसी भी प्रकार बाहर न निकली। मती बाबू ने कमरे के बाहर से बहुत अनुनय की, बहुत फटकारा। किसी प्रकार भी कोई परिणाम न निकला। अंत में बाहर आकर राय डांगा के दूतों से बहाना बनाकर कहना पड़ा कि एकाएक कन्या बहुत बीमार हो गई है, आज दिखाई नहीं हो सकेगी। उन्होंने सोचा लड़की में शायद कोई दोष है, इसी से इस चतुराई का सहारा लिया गया है। तब मती बाबू विचार करने लगे, तारापद लड़का देखने सुनने में तो सब तरह से अच्छा है, उसको मैं घर में ही रख सकूँगा। ऐसा होने से अपनी एकमात्र लड़की को पराए घर भेजना भी नहीं पड़ेगा।
यह भी सोचा कि उनकी अशांत अबाध्य लड़की की दुरंतपना उसकी स्नेहपूर्ण आँखों को कितना ही क्षम्य प्रतीत हो, ससुराल वाले सहन नहीं करेंगे। फिर पति पत्नी ने सोच विचार कर तारापद के घर उसके सारे कुल का हालचाल जानने के लिए एक आदमी भेजा। समाचार आया कि वंश अच्छा है, किंतु दरिद्र है। तब मती बाबू ने लड़के की माँ एवं भाई के पास विवाह का प्रस्ताव भेजा। उन्होंने आनंद से उच्छ्वासित होकर सम्मति देने में मुहूर्त भर की भी देर न की। कांठलिया के मती बाबू और अन्नपूर्णा विवाह के दिन लगने की आलोचना करने लगे। किंतु स्वाभाविक गोपनीयता प्रिय सावधान मती बाबू ने इस बात को गोपनीय रखा। चारू को बंद न रखा जा सका। वह बीच बीच में वर्गी के हमले की तरह तारापद के कमरे में जा पहुँचती। कभी रोष, कभी प्रेम, कभी विराग के द्वारा उसके अध्ययन क्रम की निर्भीत शांति को अकस्मात तरंगित कर देती। उससे आजकल इस निर्लिप्त मुक्त स्वभाव ब्राह्मण बालक के मन में बीच बीच में कुछ समय के लिए विद्युत स्पंदन के समान एक अपूर्व चांचल्य का संचार हो जाता। जिस व्यक्ति का हल्का चित्त सर्वदा अक्षुण्ण अव्याय भाव से काल स्रोत के तरंग शिखरों पर उतरकर सामने बह जाता था, वह आजकल प्रायः अनमनस्क होकर विचित्र दिवा स्वप्न के जाल में उलझ जाता। वह प्रायः पढ़ना लिखना छोड़कर मती बाबू की लाइब्रेरी में प्रवेश करके तस्वीरों की पुस्तकों के पन्ने पलटता रहता। उन तस्वीरों के मिश्रण से जिस कल्पना लोक की रचना होती, वह पहले की अपेक्षा बहुत स्वतंत्र और रंगीन थी। चारू का विचित्र आचरण देखकर अब वह पहले की भांति स्वाभाविक परिहास न कर पाता। उधम करने पर उसको मारने की बात मन में उदय भी न होती। अपने में यह गूढ़ परिवर्तन या आबद्ध आसक्त भाव उसे अपने निकट एक नूतन स्वप्न के समान लगने लगा। श्रावण में विवाह का शुभ दिन निश्चित करके मती बाबू ने तारापद की माँ और भाइयों को बुलावा भेजा। तारापद को यह नहीं बताया। कलकत्ता के फौजी बैंड को बयाना देने के लिए मुख्तार को आदेश दिया और सामान की सूची भेज दी। आकाश में वर्षा के नए बादल आ गए। गाँव की नदी इतने दिनों तक सूखी पड़ी थी। बीच बीच में केवल किसी किसी गड्ढे में ही पानी भरा रहता था। छोटी छोटी नौकाएँ उस पंकिल जल में डूबी पड़ी थीं और नदी की सूखी धारा में बैलगाड़ियों के आवागमन से गहरी लकीरें खुद गई थी। ऐसे समय एक दिन पिता के घर से लौटी हुई पार्वती के समान न जाने कहाँ से द्रुतगामिनी जलधारा कल हास्य करती हुई गाँव के शून्य वक्ष पर आ उपस्थित हुई। नंगे बालक बालिकाएँ किनारे आकर ऊँचे स्वर से नृत्य करने लगे। मानव वे अतृप्त आनंद से बारंबार जल में कूद कूद कर नदी को आलिंगन कर पकड़ने लगे हों। कुटी में निवास करने वाली स्त्रियाँ अपनी परिचित प्रिय संगिनी को देखने के लिए बाहर निकल आईं। शुष्क निर्जीव ग्राम में न जाने कहाँ से एक प्रबल विपुल प्राण हिलोहाल ने प्रवेश किया।
देश विदेश से छोटी बड़ी लदी हुई नौकाएँ आने लगी। बाज़ार का घाट संध्या समय विदेशी मल्लाहों के संगीत से ध्वनित हो उठा। दोनों किनारों के गाँव पूरे वर्ष अपने निभृत कोने में अपनी साधारण गृहस्थी लिए एकाकी दिन बिताते हैं। वर्षा के समय बाहरी विशाल पृथ्वी विचित्र पान्योपहार लेकर गैरिक वर्ण जलरथ में बैठकर इन ग्राम कन्याओं की खोज खबर लेने आती हैं। इस समय जगत की आत्मीयता के गर्व से कुछ दिन के लिए उनकी लघुता नष्ट हो जाती है। सब सचल, सजग और सजीव हो उठते हैं एवं मौन निस्तब्ध प्रदेश से सुदूर राज्य की कालकल्पित ध्वनि आकर चारों दिशाओं को आंदोलित कर देती है। इसी समय कुडुल काटा में नाग बाबुओं के इलाके में विख्यात रथ यात्रा का मेला लगा। ज्योत्सना संध्या में तारापद ने घाट पर जाकर देखा, कोई नौका खर्च लिए, कोई यात्रा करने वाले की मंडली लिए, कोई बिक्री का सामान लिए प्रबल नवीन स्रोत की धारा में तेज़ी से मेले की ओर चला जा रहा है। कलकत्ता की वाद्य मंडली ज़ोर से द्रुत ताल पर बाजे बजा रही है। यात्रा का दल बेले पर गीत गा रहा है और सम पर हा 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 शब्द की ध्वनि हो रही है। पश्चिमी प्रदेश की नौका के मल्हार केवल मृदंग और करताल लिए उन्मत्त उत्साह से बिना संगीत के खचमखच शब्द से आकाश को विदीर्ण कर रहे हैं। उद्दीपनों की सीमा न थी। देखते देखते पूर्व क्षितिज से सघन मेघ राशि ने प्रकांड काला पाल तान कर आकाश के बीच में खड़ा कर दिया। चाँद ढक गया। पूर्व की वायु वेग से बहने लगी। मेघ के पीछे मेघ दौड़ने लगे। नदी में जल कल कल हास्य करता उमड़ने लगा। नदी तीरवर्ती आंदोलित वन श्रेणी में अंधकार पूंजीभूत हो उठा। मेंढकों ने टर्राना शुरू कर दिया। झिल्ली की ध्वनि जैसे दरांद लेकर अंधकार को चीरने लगी हो। मानो आज सामने समस्त जग की रथ यात्रा हो। चक्र घूम रहा है, ध्वजा फहरा रही है, पृथ्वी काँप रही है, मेघ उड़ रहे हैं, वायु दौड़ रही है, नदी बह रही है, नौका चल रही है, गीत उठ रहा है। देखते देखते गुरु गंभीर मेघ ध्वनि में मेघ गरजने लगा। विद्युत आकाश को चीर चीर कर चकाचौंध उत्पन्न करने लगी। सुदूर अंधकार में से मूसलाधार वर्षा की गंध आने लगी। केवल नदी किनारे एक और काठालिया ग्राम अपने कुटी के द्वार बंद करके दिया बुझाकर चुपचाप सो रहा है। दूसरे दिन तारापद की माता और भाई आकर काठालिया में उतरे। उसी दिन कलकत्ता से विविध सामग्री से भरी तीन बड़ी नौकाएँ काठालिया के जमींदार की कचहरी के घाट पर लगी एवं उसी दिन बहुत सवेरे सोनमणि कागज़ में थोड़ा सा अमावट एवं पत्ते के दोने में कुछ अचार लेकर डरती डरती तारापद के पढ़ने के कमरे के द्वार पर चुपचाप आकर खड़ी हुई।
किंतु उस दिन तारापद दिखाई नहीं दिया। स्नेह, प्रेम, बंधुत्व के षड्यंत्र बंधन उसको चारों ओर से पूरी तरह घेर लें। इसके पहले ही वह ब्राह्मण बालक समस्त ग्राम का हृदय चुराकर एकाएक वर्षा की मेघ आच्छादित अंधकारपूर्ण रात्रि में आसक्ति विहीन उदासीन जनी विश्व पृथ्वी के पास चला गया। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ऐसी और भी कहानियाँ सुनने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्द मिलूँगी नई कहानियों के साथ। नमस्कार।